नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपको RPF CONSTABLE के previous year question paper solve करा रहा हूँ। इससे पहले मैंने आपको RPF SI के previous year question paper solve कराए हैं। अगर आप वो वीडियोस भी देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने RPF SI की प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया है, आप वहाँ से जाकर उन वीडियोज़ को देख सकते हो। RPF CONSTABLE के भी मैंने आपको चौंतीस सेट सॉल्व कराए हैं। आज आपके लिए लाया हूँ पैंतीसवां सेट जो हुआ था पंद्रह फरवरी दो हज़ार उन्नीस की फर्स्ट शिफ्ट में। दोस्तों प्रीवियस ईयर के QUESTION PAPER SOLVE करना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रेलवे में मोस्टली क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ पैंतीसवां सेट। तो बिना देरी के वीडियो को हम शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस जैविक प्रक्रिया के द्वारा शरीर से हानिकारक चयापचय अपशिष्टों को बाहर निकाला जाता है? वो निकाला जाता है उत्सर्जन के द्वारा। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो, निम्न में से कौन सा प्रतान पौधे का उदाहरण है? यह मटर के पौधे। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन, पृथ्वी और बादलों अथवा बादलों की विभिन्न सतहों के बीच विद्युत विसर्जन की प्रक्रिया के कारण होती है, होती है आकाशीय विद्युत के कारण। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से कौन से एक प्रायद्वीपीय नदियों की विशेषता है? यह वर्गीकृत उथली घाटी। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, तांत साड़ी मूलतः किस राज्य से संबंधित है? ये संबंधित है पश्चिम बंगाल से। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अफ्रीका और एशिया महाद्वीप के बीच विभाजक का कार्य निम्न में से कौन करता है? ये करता है आपका लाल सागर। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है question number seven. Question number seven है दोस्तों हमारा, यूएस ओपन एक ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है, इसका संबंध किस खेल से है? इसका संबंध है टेनिस से। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में किस मुगल बादशाह ने ईस्ट इंडिया कंपनी को एक फरमान जारी किया? ये किया था फर्रुख सियर ने। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, प्रसिद्ध ज्वालामुखी देवी मंदिर रिक्त स्थान के कांगड़ा जिले में स्थित है। ये हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में स्थित है। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस, सिक्के को पानी के अंदर रखने पर यह खड़ा हुआ प्रतीत होता है, इसका कारण क्या है? इसका कारण है प्रकाश का अपवर्तन। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में शांति, समृद्धि और सुशासन से संबंधित नियम निम्न में से कौन बना सकता है? ये बना सकते हैं भारत के राष्ट्रपति। आर्टिकल 240 के तहत राष्ट्रपति इनके लिए नियम बना सकते हैं। ऑप्शन नंबर एक हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, सिनाई प्रायद्वीप किस देश में स्थित है? ये स्थित है आपका मिस्र में। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, अनुसूचित जनजातियों वाले और आदिवासी क्षेत्रों के प्रशासन के संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दिए गए हैं? ये दिए गए हैं अनुच्छेद दो सौ चौवालीस में।
किसमें दिए गए हैं? अनुच्छेद 244। ऑप्शन नंबर एक हमारा सही आंसर हो जाएगा। ये प्रावधान संविधान की छठवीं अनुसूची में चार राज्य असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के लिए दिए गए हैं। ये बात भी आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर एक हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, वैद्युत संयोजी यौगिक सामान्यतः रिक्त स्थान में घुलनशील होते हैं। ये जल में घुलनशील होते हैं। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकारों के मुख्यतः रिक्त स्थान से लिया गया है। मौलिक अधिकार दोस्तों अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। मौलिक अधिकार भाग तीन के अंदर आते हैं, भाग तीन के अंदर आते हैं और भाग तीन के अंतर्गत आते हैं आर्टिकल बारह से लेकर आर्टिकल पैंतीस तक। ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर एक हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, प्रकाश के दूर तने के भाग में कोशिकाओं के तेजी से बढ़ने का कारण क्या है? इसका कारण है ऑक्सिन। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, किसी विशेष बीमारी के कारण समय से पहले मरने वाले लोगों की संख्या और साथ ही बीमारी के कारण विकलांगता की स्थिति में बिताए गए कुछ वर्षों का अनुमान लगाने के लिए किस संकेतक का उपयोग किया जाता है? इसमें उपयोग किया जाता है बीमारियों का वैश्विक भार का। ऑप्शन नंबर एक हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक निम्न में से किसके खातों की जांच करता है? ये जांच करते हैं राज्य और केंद्र सरकार, राज्य और केंद्र दोनों सरकारों के खाते का। नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का जो कार्यकाल है वो आर्टिकल 104 के तहत आता है। ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, एथलीट हिमा दास का संबंध किस भारतीय राज्य से है? इनका संबंध है दोस्तों असम से। और हिमा दास को डिंग एक्सप्रेस के नाम से भी जानते हैं, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर चार हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ये स्थित है आपका राजस्थान में। इसे उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व क्षेत्र घोषित किया गया था। ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी वन, लाल कंगारू निम्न में से किस देश का राष्ट्रीय पशु है? ये राष्ट्रीय पशु है ऑस्ट्रेलिया का। ऑप्शन नंबर चार हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ का उद्गम कहाँ से होता है? इसका उद्गम होता है भूमध्य सागर से। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ध्वनि की तीव्रता अथवा मंदन का इसके रिक्त स्थान द्वारा निर्धारित किया जाता है, आयाम के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव होता है। लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव होता है इसके सदस्यों के बीच। लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों का चुनाव का प्रावधान जो है आर्टिकल 93 के दिए के बीच में दिया गया है। आर्टिकल 93 के अंतर्गत दिया गया है, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, वर्ष 1930 में सूर्य सेन के नेतृत्व में सशस्त्र क्रांतिकारियों ने कहाँ धावा बोला? इन्होंने धावा बोला था चिटगांव में। सूर्य सेन को मास्टर दा के नाम से भी जाना जाता है, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हमारा हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, निम्न में से किसे भारतीय संसद का उच्च सदन कहा जाता है? ये कहा जाता है राज्यसभा को। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। ये एक स्थायी सदन है और राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्न में से कौन सा देश दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क में शामिल नहीं है? यह दोस्तों आपका चीन। सार्क की जो स्थापना हुई थी वो आठ दिसंबर आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को हुई थी, ये बात आप याद रखेंगे। इसके जो कुल सदस्य थे वो सात सदस्य थे। बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। बाद में अफगानिस्तान 2007 में इससे जुड़ा था। और चीन की जो राजधानी है दोस्तों वो है बीजिंग। इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों ढाका में, और ढाका जो है बांग्लादेश की राजधानी, ये बात आप याद रखें। ऑप्शन नंबर एक हमारा सही आंसर हो जाएगा। Question number twenty eight, question number twenty eight, तीसरे तमिल संगम की अध्यक्षता किसने की? की थी नक्कीरार ने। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ओलंपियाड शब्द रिक्त स्थान वर्ष की समयावधि को व्यक्त करता है। ये व्यक्त करता है चार वर्ष की समयावधि को। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस, भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? इसमें राष्ट्रपति द्वारा बारह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। राज्यसभा की जो कुल सीटें हैं वो दो सौ पचास हैं, जिसमें से दो सौ अड़तीस सीटें हमारी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश से आती हैं और बारह सदस्यों को हमारे राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो हमारा सही आंसर हो जाएगा। Question number thirty one, Pitt's India Act कब पारित हुआ? ये पारित हुआ था सत्रह सौ चौरासी को। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, वायु में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा कहलाती है। ये कहलाती है आर्द्रता। नमी को हम आर्द्रता कहते हैं, ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, किस शासक ने ताजमहल का निर्माण कराया? ये कराया था शाहजहां ने। ताजमहल जो है नदी में, यमुना नदी के तट पर स्थित है। इसका निर्माण सोलह सौ सोलह सौ इकतीस से सोलह सौ अड़तालीस के मध्य में हुआ था, ये बात आप याद रखेंगे। शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज महल की याद में ये बनवाया था, ये बात भी आप याद रखें। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, खेलों से संबंधित प्रावधानों का वर्णन भारतीय संविधान की किस अनुसूची से संबंधित है? ये संबंधित है राज्य अनुसूची से। ऑप्शन नंबर चार हमारा सही आंसर हो जाएगा। संविधान की जो सातवीं अनुसूची है उसमें तीन सूची आती है, पहली संघ सूची, दूसरी राज्य सूची और समवर्ती सूची। आर्टिकल 246 के तहत सातवीं अनुसूची संघ और राज्यों के बीच में शक्तियों का संबंध बताती है, तो ऑप्शन नंबर चार हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, विधवा पुनर्विवाह की वकालत करने के लिए गुजराती भाषा में साप्ताहिक पत्र सत्य प्रकाश का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? ये प्रका-, ये किया गया था दोस्तों करसन दास मुलजी द्वारा 1855 से 1855 से 1861 तक ये चला था, ये बात भी याद रखें। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, आधुनिक आवर्त सारणी में सोडियम एन ए का परमाणु क्रमांक कितना है? इसमें परमाणु क्रमांक है ग्यारह। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्न में से गंगा की कौन सी सहायक नदी उच्च प्रायद्वीपीय भूमि से निकलती है? ये निकलती है सोन नदी। सोन नदी एमपी में जो है मध्य प्रदेश में अमरकंटक के पास से निकलती है। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, भारत की सबसे बड़ी अंडरग्राउंड पाइपलाइन निम्न में से कौन सी है? यह है एच बी जे पाइपलाइन, जिसका पूरा नाम है हजीरा बीजापुर जगदीशपुर। इसकी कुल लंबाई है सत्रह सौ पचास किलोमीटर। ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, भारत सरकार में केवल नाम मात्र की शक्ति किसके पास होती है? राष्ट्रपति के पास होती है। और जो वास्तविक कार्यकारी शक्ति होती है वो प्रधानमंत्री के पास होती है। ये बात आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हमारा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस, कंबोडिया का नीम पह नीम पहन शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये बसा हुआ मेकांग नदी के किनारे। नीम पहन जो है कंबोडिया की राजधानी है, ये बात भी याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, किस देश को निर्यात किए गए माल पर लगाए गए कर को कहा जाता है? इसे कहा जाता है दोस्तों निर्यात शुल्क। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, वर्ष 1930 में महात्मा गांधी ने नमक कानून किस स्थान पर तोड़ा? इन्होंने तोड़ा था दांडी में। बारह मार्च बारह मार्च 1930 से छः अप्रैल छः अप्रैल 1930 तक ये चला था। ये बात भी अब याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर एक हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, केरल प्रसिद्ध है। केरल प्रसिद्ध है दोस्तों अपने ईश्वरों का अपना देश के लिए। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? ये होता है भारत के महान्यायवादी। आर्टिकल आर्टिकल छिहत्तर में इस पद का प्रावधान है। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, निम्न में से किस स्थान को भूकंप रोधी क्षेत्र के रूप में जाना जाता है? ये जाना जाता है दक्खन का पठार। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, अठारह सौ सत्तानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? की थी स्वामी विवेकानंद ने। इसका मुख्यालय कोलकाता के निकट बेलूड़ में स्थित है। ये बात भी याद रखें। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही आंसर हो जाएगा। Question number forty seven, Cooch Behar trophy का संबंध निम्न में से किस खेल से है? इसका संबंध है क्रिकेट से। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, संसद में केवल दोनों सदनों के सामान्य बहुमत द्वारा द्वारा ही भारतीय संविधान के निम्न में से किस प्रावधान में संशोधन किया जा सकता है? ये किया जा सकता है संसद और राज्य विधानमंडल के चुनाव में। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, किसी संस्था या व्यक्ति से जुड़े किसी श्रमिक को नियमित रूप से वेतन का भुगतान किया जाता है तो वह कहलाता है, वह कहलाता है नियमित वेतन भोगी कर्मचारी। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचास, अंतरिक्ष यात्री को प्रशिक्षित करने के लिए निम्न में से किस खेल का प्रयोग किया जाता है? इसमें प्रयोग किया जाता है हैंड स्टैंड का। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इसको शेयर ज़रूर कर देना। Thanks for watching, thank you.